नेपाल एक बहुत ही खूबसूरत देश है। यहाँ के प्राकृतिक नज़ारे देखना तो अद्भुत है। यहाँ पर्यटन के लिए कई हिल स्टेशन भी हैं, जहाँ जाकर आपका मन रोमांचित हो जाएगा। नेपाल हमारा पड़ोसी देश भी है और यह हमारा मित्र देश भी है। नेपाल जिससे हमारे देश की ऐसी मित्रता है कि हम वहाँ बिना किसी वीज़ा या पासपोर्ट के जा सकते हैं। नेपाल जिसकी संस्कृति और आबो हवा ऐसी है कि हम उससे घनिष्ठ मित्रता का रिश्ता रखते आए हैं और इसे आगे भी जारी रखना चाहेंगे। यहाँ भारतीय रुपयों का मान आज भी लगभग डेढ़ गुना बढ़ जाता है। इसको अभी तक दुनिया का एकमात्र हिंदू राष्ट्र होने का गौरव प्राप्त था। वर्ष 2006 के जन आंदोलन में राजशाही को ख़त्म किए जाने के बाद नेपाल को 2008 में धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र घोषित किया गया था। नेपाल में अधिकतर हिंदू आबादी ही है। आज की वीडियो में हम उसी नेपाल को लेकर कुछ बातें आपसे साझा करने वाले हैं, जो हर नेपाल प्रेमी को जाननी चाहिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Saral History चैनल के एक और नए वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर करना, और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को भी ज़रूर चालू कर लें। दोस्तों, आपको जानकर हैरानी होगी कि नेपाल देश कभी भी किसी का गुलाम नहीं रहा। जी हाँ, ये बिल्कुल सच है। एक वक्त ऐसा था जब पूरा भारतीय उपमहाद्वीप अंग्रेज़ों का गुलाम था, लेकिन उस वक्त भी नेपाल किसी की गुलामी में नहीं रहा। दोस्तों, है ना चौंका देने वाली बात। जब हम हिमालय को भारत से देखते हैं तो सोचते हैं कि हिमालय भारत का ही हिस्सा है, लेकिन यह पूरा सच नहीं है। माउंट एवरेस्ट के साथ साथ हिमालय का अधिकांश हिस्सा नेपाल में आता है। माता सीता की जन्मस्थली मिथिला नेपाल में ही है। इस स्थान पर सीता माता का विशाल मंदिर निर्मित है। ये तो हम सभी जानते हैं और हम किताबों में भी पढ़ते आए हैं कि महात्मा बुद्ध का जन्म कपिलवस्तु के निकट लुम्बिनी नामक स्थान पर हुआ था और यह लुम्बिनी नामक स्थान नेपाल का ही हिस्सा है। भारत में साप्ताहिक अवकाश रविवार को होता है, वहीं नेपाल में साप्ताहिक अवकाश शनिवार को होता है। किसी दौर में नेपाल चरस और तंबाकू के लिए बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध था, लेकिन अभी यहाँ चरस और तंबाकू खरीदना या बेचना या इस्तेमाल करना पूरी तरह से गैरकानूनी है। यहाँ के गोरखा बेहतरीन लड़ाके और सैनिक होते हैं। वैसे भारत के पास भी अपना गोरखा रेजिमेंट है। नेपाल का राष्ट्रीय पशु गाय यानी कि काव है। गाय को यहाँ पवित्र माना जाता है और इसकी हत्या अवैध है। दुनिया का सबसे खूबसूरत हिम तेंदुआ यानी कि स्नो लेपर्ड नेपाल में ही है। वीडियो के बारे में राय हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो में कोई त्रुटि हो सकती है क्योंकि वीडियो में दी गई जानकारी इंटरनेट पर उपलब्ध स्रोतों के आधार पर है। त्रुटि के लिए आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं ताकि हम उस कमेंट को पिन कर सकें। दोस्तों, इतिहास के बारे में और अधिक जानने के लिए आप हमारी website W W W Saral history dot com पर ज़रूर विजिट करें। धन्यवाद।